हेलो फ्रेंड्स, मैं नोनी जैन, NamokaR GaminG WorlD channel पर आपका हार्दिक स्वागत है।
और मैं राहुल जैन।
गेमिंग रिव्यूज की सीरीज में आज हम PALWORLD गेम के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि बिगिनर्स गाइड के रूप में भी काम करेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने अभी ये गेम खेली नहीं है और खेलें भी, वो खेलने का सोचे भी तो उनको बहुत सारी चीजें पता नहीं होंगी, जो आज की वीडियो से उनको बहुत सपोर्ट करेगा।
दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 19 जनवरी को ये गेम पीसी एंड एक्सबॉक्स के लिए एक्सक्लूसिवली लॉन्च की गई है। तो ये ना तो आपको निंटेंडो पर मिलेगी, जो कि काफी ज्यादा शॉकिंग था, क्योंकि पोकेमॉन से रिलेटेड जब भी कोई गेम आती है तो सबसे पहले एक्सपेक्ट ये किया जाता है वो निंटेंडो पर तो आएगी आएगी, पर ये गेम निंटेंडो पर आप नहीं खेल सकते। और गेम का सेटअप भी ऐसा नहीं कि बहुत बड़ी हो कि निंटेंडो पर नहीं उसके मतलब हार्डवेयर पर सपोर्ट करे, ऐसा कुछ नहीं है। मात्र साढ़े छह जीबी की गेम है।
एक्सबॉक्स गेम पास पर फ्री आई हुई है ये गेम, तो इसलिए आप इसका एक्सपीरियंस भी कर सकते हैं।
और दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम आपको बता दें कि ये जो गेम है एक सर्वाइवल एक्शन एडवेंचर गेम है, ओपन वर्ल्ड।
ओपन वर्ल्ड पर बेस्ड है,
देखो गेम इससे पहले भी बहुत सारी बनी, लेकिन ऐसा क्या है इस गेम में कि ये मतलब दो हफ्तों के अंदर ही सेकंड लार्जेस्ट गेम बन गई, मतलब मल्टीप्लेयर में लार्जेस्ट प्लेइंग गेम बन गई।
लार्जेस्ट प्लेइंग, हाँ लार्जेस्ट, हाँ
तो आज उसी के बारे में आपको डिटेलिंग से पता चलेगा। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन अगर जो लोग यूजफुल होगा और जो लोग स्टार्टिंग में मेरी तरह जैसे नूब हैं, जो मतलब कल अगर जब मैं खेलने बैठा तो मतलब मेरे सामने कोई ऐसी गाइड गाइडेंस ही नहीं थी कि मैं कैसे शुरुआत करूं गेम की, क्योंकि स्टार्टिंग में आपके इतने घंटे खराब हो जाते हैं, आपको पता ही नहीं चलता गेम में आपको करना क्या है।
यूजफुल होगा। जैसे कि हमने कल गेम स्टार्ट की तो इसमें कैरेक्टर स्टार्ट, कैरेक्टर आप कोई भी मतलब चूज कर सकते हैं, हाँ लेना चाहते हो।
आप अपना अवेटार क्रिएट कर सकते हो, मतलब मेल या फीमेल जो भी आप लेना चाहें, बहुत ज्यादा नहीं है।
और इसमें एजेड भी है एक, मतलब आप बुजुर्ग भी ले सकते हो। बहुत सारे कैरेक्टर्स की कैटेगरीज हैं। कपड़े आपको अब शुरू में नहीं मिलेंगे अलग अलग टाइप के, आपके पास कुछ ही होंगे, हेयर स्टाइल्स वगैरह, जो बेसिकली आप अपने कैरेक्टर को डिजाइन करते हैं। उसके बाद आपको इसमें एक अपना पर्सनल एनवायरनमेंट क्रिएट करना है, जिसमें आपके लिए कुछ ऐसे स्लेव्स होंगे, स्लेव्स भी आपको बनाने हैं। मतलब आपका लेवल नॉर्मली जैसे गेम्स में स्टार्टिंग से जीरो लेवल से आप स्टार्ट करते हैं, लेवल 1 2 3 4 ऐसे करके अचीव करके एनवायरनमेंट में बहुत से अलग अलग लेवल के लोग होंगे, एनिमल्स होंगे, जिनको आप अपना स्लेव बनाने के बाद पाल बोलते हैं। पाल इसमें इसीलिए PALWORLD गेम का नाम रखा गया है। इसमें कुछ चिक्स भी होते हैं, डीर होते हैं, अलग अलग टाइप के एनिमल्स आपको देखने को मिलेंगे, फॉक्स मिलेंगे, कुछ फाइटर्स भी मिलेंगे, जिनको आपने कंट्रोल में करके और अपने यूनिवर्स में, अपने एनवायरनमेंट में उन्हें शामिल करना है। फिर उसका यूटिलाइजेशन कैसे करना है, एक्चुअली मैं इसकी विकीपीडिया मैंने पढ़ी थी तो उस पर, उसके बेसिस पर भी मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रही हूँ। बाकी गेम में तो भाई मैं बहुत टाइम नहीं थी क्योंकि मु-, मैं बहुत थकी हुई थी तो मुझे नींद आ गई। वो हम राहुल जी से पूछेंगे कि जैसा कि हमने विकीपीडिया में पढ़ा कि इसमें अलग अलग टाइप के क्रिएचर्स को अपना स्लेव बनाना है हमने, और कैसे हम उनका मोस्ट प्रोबेबली मतलब बेस्ट यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, ये चीज़ें क्या ऐसा ही था गेम में?
देखो मैं दोस्तों आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, गेम की स्टोरी कुछ नहीं है।
हम्म।
एक आइलैंड पर जैसे हमारा जो कैरेक्टर है वो स्पोर्ट होता है, और वहां पर, अ, मतलब तीन चार जो मतलब उन्हें क्या बोलेंगे पाल, वो आपको देखते हैं और आपके पास एक टैब होता है।
हम्म।
टैब आपकी क्या मदद करता है, आपको थोड़ा गाइडेंस देगा और स्टार्टिंग में ट्यूटोरियल पॉइंट्स आएंगे।
हम्म।
सबसे पहले तो जो चीजें लिखी हुई आती हैं उन्हें आपको ध्यान से पढ़ना है। यही, यही गलती कल, कहीं ना कहीं कल मैंने थोड़ी सी की थी, मैंने उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और उससे मेरा टाइम बहुत ख़राब हुआ। तो स्टार्टिंग में जो ट्यूटोरियल पॉइंट्स में आपको लिखा हुआ आएगा वैसे ही आपको करना है। आप एक फास्ट ट्रेवल वाली पॉइंट पे जाते हो, वहां पे आपको उसे अनलॉक करना है, जिससे कल को ऐसे और भी आपको पिलर्स मिलेंगे गेम में आगे चलकर, तो वहां से आप डायरेक्टली वहां पे फास्ट ट्रेवल कर सको।
अच्छा, एक स्टार्टिंग में राहुल जी इसमें बेंच भी क्रिएट करा था। सबसे पहले हमने देखा कि एनवायरनमेंट में थोड़ी सी लकड़ियां हैं, वो भी आपका वो जो जो गाइड गाइडेंस के लिए पॉइंट्स थे, ट्यूटोरियल पॉइंट्स, उसमें ही लिखा हुआ था कि वुड्स को, स्टोन्स को कलेक्ट करो। फिर हमने वो बेंच बनाया था। बेंच का क्या यूज है बेसिकली?
देखो बेंच का यूज ये है कि जैसे सबसे पहले आपको स्टार्टिंग में जाते ही ना लकड़ियाँ इकट्ठी करनी है, पत्थर स्टोन इकट्ठे करने हैं, जिससे आप लकड़ी इकट्ठी करनी तो इसलिए जरूरी है जिससे आप वो बेंच क्रिएट कर सको, जहां पे आप अपनी कोई भी आइटम को क्राफ्ट कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
ऐसा बहुत सारी गेम में भी हुआ है।
अच्छा, हाँ, कि वो एक बेंच होता है, हाँ ऑलरेडी होता है टेबल।
हाँ, फिर वहां से आपको एक वेपन क्रिएट करना है। जैसे हम जानते हैं कुल्हाड़ी भी जो बनती है वो लकड़ी की और पत्थर की मदद से बनती है, उसमें और कुछ नहीं होता, मेटल मेटल हाँ मेटल यूज होता है।
हम्म हम्म मेटल मतलब मेटल यूज हो जाता है, हाँ।
तो उसके थ्रू ही आप वहां पे बेंच में क्रिएट करके और लकड़ियों को और आसानी से काट सकते हो।
हाँ। या वो कई बार वो वो डंडा नहीं होता लकड़ी का, वो मोटे वाला, वो मैंने और भी गेम्स में खेला है, कैसे जैसे लास्ट ऑफ अस में तो सबसे ज्यादा यूज करा था हमने वो।
हाँ हाँ हाँ, तो बेसबॉल टाइप का होता है। तो स्टार्टिंग में इस तरह की चीजें आपको मिलनी शुरू हो जाती है।
हाँ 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 हाँ।
मेनली गेम में करना क्या है, आपको किसी भी एनिमी को पूरा किल नहीं करना, उसे थोड़ा सा डैमेज कर देना है। जब उसकी हाफ से ज्यादा जो लेवल है उसका कम हो जाता है तब आप उसे कैप्चर कर सकते हो।
हम्म।
कैप्चर का मतलब उसे अपना स्लेव बना सकते हो, उसे अपने काम पे लगा सकते हो।
हाँ, तो वही मैं बोल रही हूँ कि मतलब उसका यूटिलाइजेशन कैसे करना है वो हमारे मतलब इंटेलेक्ट पर डिपेंड करता है।
मतलब वो यूटिलाइजेशन ये होगा, वो यहाँ पर आपको मतलब बहुत सारी चीजें आप लाइव स्ट्रीमिंग में भी देखोगे ना तो गेम प्ले में आपको पता चल जाएंगे धीरे धीरे करके आपको ना मतलब टेक्नोलॉजी मिलती है। यहाँ पर एक आपकी लाइब्रेरी होगी जहां पर आपको अपने स्किल पॉइंट से उन्हें अनलॉक करना होगा और उसके बेसिस पर आप धीरे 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 चीजों को कस्टमाइज करते चले जाएंगे।
अच्छा, इसमें घर भी बनाना है एक वो।
हाँ, वो घर इसलिए बनाते हैं जिससे हम जैसे रा, रात का सीन जो होता है जिसमें मतलब क्या होता है डे एंड नाइट है।
हम्म।
सबसे पहले तो दोस्तों मैं स्टार्टिंग में आपको ये चीज बता दूं कि यहाँ पर जब भी, जब भी आप गेम को स्टार्ट करेंगे ना तो आप अपने वर्ल्ड का नाम रख सकते हैं। जैसे हमने अपने वर्ल्ड का नाम रखा है NamokaR GaminG WorlD, और जब हम उसमें आपको कोई इन्वाइट करेंगे तभी उसमें वो कोई एंटर कर सकता है।
NamokaR GaminG WorlD.
नॉर्मली हमने अभी वो डिसेबल किया हुआ है मल्टीप्लेयर का कि उसमें कोई भी अपनी मर्जी से एंटर नहीं कर सकता हमारे वर्ल्ड में, हमने उसे अभी ऑफ किया हुआ है।
हम्म। प्राइवेट वर्ल्ड है अभी हमारा वो।
प्राइवेट वर्ल्ड है हमारा।
हम्म।
तो आप भी अपने वर्ल्ड को जब क्रिएट करें तो उसे फिलहाल मल्टीप्लेयर को बंद कर देना, जिससे कोई भी आपके वर्ल्ड में एंटर ना कर सके और आपको हिट ना कर।
डिस्टर्ब ना कर सके, हाँ, आपको डिस्टर्ब करेगा तो आप अपने आप को ग्रेड नहीं करेंगे टाइमली।
हाँ बिल्कुल। दूसरी बात, यहाँ पर डिफिकल्टी पर बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। स्टार्टिंग में जब आप गेम स्टार्ट करते हैं तो इजी, नॉर्मल, हार्ड ये तीन आपको मिलते हैं और एक मिलता है कस्टम। कस्टम में क्या होता है, जैसे यहाँ पर हमारा जो कैरेक्टर है स्टेमिना उसका बहुत कम है।
हम्म।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो स्टेमिना है आप देखेंगे स्टार्टिंग में तो वो पहाड़ भी जल्दी जल्दी नहीं चढ़ पाता, कहीं भी क्लाइंब नहीं कर पाता, वो थक जाता है फिर गिर जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर जो लोग मतलब मेरी तरह आसानी से गेम को कंप्लीट करना चाहते हैं, खेलना चाहते हैं फन के लिए, मतलब बहुत ज्यादा प्रो प्लेयर नहीं है, तो वो क्या कर सकते हैं, कस्टम सेटिंग में जाके अपने स्टेमिना को फुल कर सकते हैं, मैक्स पर कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
उससे क्या होगा, आपका स्टेमिना जल्दी से खत्म नहीं होगा।
अच्छा, एक चीज और थी राहुल जी, जब हम कैरेक्टर डिजाइन कर रहे थे तो उसमें वो मोटा हो सकता है, पतला हो सकता है, उस हिसाब से, तो क्या ऐसा भी होता है कि मोटा कैरेक्टर अगर बना लिया होता तो उसका स्टेमिना ज्यादा होता?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मोटा मोटे के तो बल्कि कम ही होता है, मोटा पतले का यहाँ पर ऐसा कोई सीन नहीं होता, गेम में ऐसा कुछ नहीं होता।
अच्छा। अच्छा।
वो एनिमीज को देखकर हमें लगता है कि ये तगड़ा मोटा है तो उसे मारने में दिक्कत है, एनर्जी ज्यादा होगी, जबकि ऐसा मतलब अगर लाइफ में देखें तो रिवर्स ही देख, उल्टा ही देखा जाता है।
हाँ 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 हाँ, उसमें एनर्जी ज्यादा होगी। <laughs> हाँ, उल्टा। <laughs>
वैसे मैं आपको बता दूं, जो मेनली बात रह जाएगी कि डिफिकल्टी सेटिंग में यहाँ पहली बार आपको एक ऐसा ऑप्शन देखने को मिलता है जिसमें आप अपने तरीके से डिफिकल्टी को सेट कर सकते हैं। यानी कि इजी, नॉर्मल, हार्ड तो क्या हो गया, एक प्री डिफिकल्टी हो गई, लेकिन यहाँ डिफिकल्टी को आप कस्टमाइज कर सकते हैं कि अगर आपको स्टेमिना को हाई कर देना है और आप इसके अंदर मतलब कस्टम सेटिंग में आपको इतने सारे ऑप्शन मिलते हैं कि जैसे हम अगर चाहें तो अपने एनिमी को जो हम हिट कर रहे हैं कि हम चाहते हैं कि हमारा डैमेज ज्यादा हो और एनिमी जब हमें हिट करे तो उसका डैमेज हमें कम मिले, तो वो तक आप डिफिकल्टी में सेट कर सकते हो।
हम्म। अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
मतलब तो स्टार्टिंग में मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, और इसके साथ साथ जैसे ही आपका प्लेयर अगर कहीं पर मर जाता है तो आपका क्या होता है, जैसे लूट आपकी वहीं पर छूट जाती है, तो डिफिकल्टी सेटिंग में आपको ये भी कस्टमाइज में ऑप्शन मिल जाता है कि अगर आप मरते हैं तो आपका कोई भी सामान वहां ना छूटे, तो यानी कि आप उसे नो प्रीलोड पे कर दोगे सेट कि मतलब हमारे कोई भी नो लूट, तो उससे क्या होगा, कल को आप मरते हैं गेम के अंदर तो आप जब रिस्पॉन्ड करेंगे तब आपका सारा सामान आपके साथ होगा, आपको दोबारा से कलेक्ट करने के लिए उस जगह पर नहीं जाना पड़ेगा।
अरे वाह। हम्म। लूट। हम्म। हम्म। नहीं जाना पड़ेगा अच्छा।
तो ये बहुत जरूरी है। उससे क्या होता है, हम गेम में आगे ना सर्वाइव करते हुए डर नहीं लगता इतना।
हाँ और फिर ओपन वर्ल्ड है हम ज़्यादा से ज़्यादा टाइम एक्सप्लोर करना चाहते हैं उसी जगह को बार बार रिपीटेटिवली नहीं खेलना चाहते।
एक्सप्लोर करना। नहीं तो क्या होता है यार, ये कहीं हमें एनिमी मार ना दे, ये पाल हमें मार ना दे, कहीं इसे कैप्चर करने के चक्कर में हम मर जाएं, तो वो लूट लेने के लिए अगर हमें बहुत दूर ट्रैवल करके गए थे तो वहीं पर उसी स्पॉट पर जाना पड़ेगा, तब वहां से वो लूट को हम ग्रैब कर पाएंगे।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हम्म।
तो वो उसे नो लूट पर ही आप सेट कर दें।
हाँ।
तो ऐसी बहुत सारी डिफिकल्टीज आपको देखने को मिलती है गेम में।
हम्म।
और इसमें सबसे ज्यादा जो मेरी हेल्प की है वो की है सुमित भाई ने, जो कालका जी के रहने वाले हैं, हमारे चैनल के सब्सक्राइबर हैं। बहुत thank you कहना चाहूंगा मैं वीडियो में भी, और साथ में वेदांत भाई को भी। तो वेदांत जी और सुमित जी ने हमारी बहुत हेल्प की है गेम में। सुमित जी तो बल्कि इवन लास्ट तक मेरे साथ बने रहे डिस्कॉर्ड में और उन्होंने बहुत गाइड किया। अगर वो गाइड नहीं करते तो शायद मैं कल जितना मैं लेवल अपना इंक्रीज कर पाया हूं, जितना सीख पाया हूं गेम में, मैं नहीं सीख पाता। तो आप लोगों के लिए अगर आप चाहते हैं कि एक मैं प्रैक्टिकली हम दोनों आपको एक Beginner Guide करके दिखाएं, दोबारा से एक न्यू वर्ल्ड क्रिएट करके आपके लिए एक पर्टिकुलर एक वीडियो बनाए जिससे आपको आइडिया हो सके स्टार्टिंग में आपको खेलना कैसे है, तो हम प्रैक्टिकली भी आपको करके दिखा देंगे।
कैसे है?
तो उसका भी एक सेपरेट वीडियो आ जाएगा, उसके लिए आप कमेंट करके बताना।
बिल्कुल।
बाकी मैं आप लोगों को स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करूंगा एक्सबॉक्स पे, या अगर आपके पास एक्सबॉक्स नहीं है तो भाई पीसी पर, खासतौर पर अगर आप गेम पास के थ्रू खेलते हो तो आपका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि गेम पास के जो एक्सबॉक्स के यूजर हैं उनके साथ भी आप मल्टीप्लेयर खेल पाओगे।
बिल्कुल।
नहीं तो आपका क्या होगा, अगर आप स्टीम पर परचेस करते हो और गेम पास से नहीं लेते गेम या गेम पास के थ्रू नहीं खेलते, तो शायद उसमें प्रॉब्लम आ सकती है कि एक्सबॉक्स के जो लोग हैं खेलने वाले उनके साथ शायद आप कोलैब ना कर सको, क्रॉस प्ले ना हो पाए।
हाँ क्रॉस प्ले नहीं होता शायद।
अब इसकी हमें पूरी नॉलेज नहीं है।
हम्म हम्म।
बाकी गेम इतनी इंटरेस्टिंग है क्योंकि नोनी पहली बार ऐसी कोई गेम आई है। देखो ओपन वर्ल्ड गेम बहुत सारी बनी है, एक्शन एडवेंचर गेम भी बहुत सारी बनी है।
एक्चुअल में क्या है जो इंसान का रियल लाइफ में ड्रीम होता है अपनी एक दुनिया हमारा हम इंसान की देखो लाइफ देखो कैसी होती है अपब्रिंगिंग होती है हम बड़े होते हैं उसके बाद हम अपने करियर को सेट करते हैं उसके बाद शादियां करके अपनी दुनिया बसाते हैं बाल बच्चे फिर अपना घर सेपरेट होना चाहिए सारे सपने जो होते हैं ना ये गेम वही सपनों की दुनिया जो है ना आपको कहीं ना कहीं मतलब उसका अनुभव कराती है आप फील करते हैं।
हाँ इससे पहले भी बहुत सारी गेम आई है, जैसे आर्क करके गेम है, जेल्डा की बहुत सारी खूबियां आपको इस गेम में मिलेंगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब मैं कॉपी तो नहीं लगाऊंगा वर्ड, लेकिन जेल्डा की खूबियां, ये गेम को क्या है ना, एक उस मतलब उस जोनर की जो गेम होती है जो आपका पूरा वर्ल्ड क्रिएट करती है, जैसे माइनक्राफ्ट को लोगों ने इतना पसंद किया, आज भी लोग खेलते हैं, उसका रीजन क्या है?
हम्म हम्म।
देखो माइनक्राफ्ट में तो हमें ग्राफिक्स कभी अच्छे लगे नहीं, वो कैरेक्टर कभी मतलब इंप्रेसिव नहीं लगा, देखने में अच्छा नहीं लगा, इसलिए हमने कभी ध्यान नहीं दिया।
हाँ।
माइनक्राफ्ट में भी क्या है, आप अपना किला बना सकते हो इस तरह से।
हाँ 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 बिल्कुल।
तो इस गेम में भी सेम एज it is यही चीजें हैं। इसके साथ साथ मेन क्या है, जो पाल है, जैसे हमें बहुत अलग अलग तरह के यहाँ पे क्रिएचर देखने को जो मिलते हैं, उनसे आप काम ले सकते हो यार।
हम्म। काफी सारे गेम्स को हम्म। हम्म। काम करवा सकते हो हाँ।
मतलब कोई आपकी लकड़ी काटेगा, कोई आपके लिए पत्थर तोड़ेगा।
हाँ वही वही बोला स्लेव बना लिया ना अपना तो हम उनका यूटिलाइजेशन कैसे कर रहे हैं जो जिसमें एक्सपर्ट है।
हाँ
अच्छा एक चीज मुझे राहुल जी ने और बताई थी इसमें ऐसा भी है कि एक ही टाइप की चार एनिमल्स है अगर आपके पास सपोज आपके पास चिक है चार या गॉट है चार अब उनका आप क्या करोगे, वो गोट को आप एक गोट को किसी काम में लगा दिया, मान लो वो एग्रेसिव है, उसको अपने साथ कॉम्बैट में यूज कर रहे हो आप, एक जो है फ्रेंडली है तो वो औरों के साथ लगाए मन बहलाने के लिए।
हाँ। मतलब सबका मतलब गोट नॉर्मली होता क्या है, जो गोट है एक ही जैसी दिख रही है देखने में, लेकिन उन सबका बिहेवियर अलग अलग होगा।
हम्म।
तो गेम में इतना भी डेप्थ मतलब डीप में गई हैं डेवलपर्स इसके, तो उसके लिए हैट्स ऑफ।
बिहेवियर अलग अलग। हाँ हाँ हाँ, कि कोई हार्ड वर्किंग भी है, कोई लेजी भी है, इसमें लेजी वाले एनिमल्स भी होते हैं।
हाँ।
मतलब अब वो लेजी वालों को क्या करना है भाई, उनको बोलो कुछ भी मत, बोलो कुछ भी मत कर वरना बिगाड़ ही देगा।
लेजी है, लेजी है जो सो गया, और मैं हूँ एग्रेसिव जो साढ़े छह घंटे तक खेलता रहा।
हाँ हाँ, ये खेलने में देख लो, खेल में हाँ मैं रियल लाइफ खेलती हूँ, जो सुबह पाँच बजे उठना होता है और अगले इंसान को दस बजे, दस बजे उठते हैं ये, तो भाई उसी हिसाब से मेरी घं-, मेरी जो बैटरी पाँच घंटे पहले डाउन हो गई।
मैं दोस्तों चार बजे उठा हूँ आज,
तो, तो मुझे मिस किया जरा सा भी।
पर दोस्तों इतना मजा आया, इतनी बढ़िया लगी किया। मैं एक्चुअली मैं बताता हूँ दोस्तों, अगर नोनी क्या होता है ना साथ में रहती है ना, तो जिन चीजों पर मेरा ध्यान नहीं जा पाता, क्या होता है जब हमारे हाथ में कंट्रोलर होता है ना, हम बहुत जगह ना फोकस में रहते हैं, तो और सारे एनवायरनमेंट पर ध्यान नहीं जाता।
हम्म।
तो नोनी क्या है, अरे जैन साहब तुमने पीछे वो चीज मिस कर दी, देखो ये ये वाला क्रिएचर नया है, इसे ग्रैब करो जल्दी। तो नोनी मेरी इस चीज में बहुत हेल्प करती है, मतलब ये मेरा सारथी है।
<laughs>
अगर मैं अर्जुन हूं तो ये मेरे लिए कृष्ण है। तो अब आप इससे आइडिया लगा लो कि सारथी की कितनी इंपॉर्टेंस होती है लाइफ में। तो नोनी जैसा सारथी सबको मिलना चाहिए। और आज, आज मैं प्रॉमिस लेना चाहूंगा नोनी से भाई, वीडियो में आज बने रहना है वीडियो में,
Thank you so much. हाँ नहीं, आज मैं दोपहर में एक घंटा रेस्ट कर लूंगी इंशाल्लाह।
हाँ रेस्ट कर लेना। और आज हम कोशिश करेंगे दोस्तों शाम को सात बजे से ही लाइव स्ट्रीम को स्टार्ट कर दें, है ना?
ये सही, ये सही डिसीजन है। मैं शाम को सात बजे से अगर करते हो लाइव स्ट्रीम तो मैं दस बजे तक का तो प्रॉमिस कर सकती हूँ बस।
हाँ बस बस बस, अरे दस बजे तक बहुत है यार, उसके बाद तो फिर अपने नशेड़ी पसेड़ी दोस्त आ जाते हैं लाइट <laughs> और बड़ा मजा आता है फिर उनके साथ डिस्कॉर्ड में हम बतियाते हैं, बात करते हैं और सुट्टा लगा के गेम को एंजॉय करते हैं, तो बड़ा मजा आएगा।
हम्म। भाई पब्लिकली बोला ये बंदा सुट्टा लगाने के लिए।
तो मतलब गेम के अंदर तो कल दोस्तों मैं तो लगभग दो बजे मैंने लाइव स्ट्रीम को बंद किया है और ये मेरे बगल में सोई हुई है।
हम्म। हाँ मैं इनको बाहर, वो भी मैं रात को एग्रेशन में उठी थी, मैं एग्रेशन में उठी, मैंने कहा क्या, क्योंकि लाइटें आंखों पर पड़ रही हैं, मैं कपड़े टोपी जैकेट सब पहन के वैसे ही सोई हुई हूँ, कोई ध्यान नहीं इनका, मैं चश्मा लगा के सोई हूँ तो वैसे ही सो गई। फिर मुझे गुस्सा आता है कि भाई मेरा पड़ोसी इतना भी मेरा ध्यान नहीं रखता, पर ये गेम में डूबे हुए।
अरे लेकिन दोस्तों बस मैं यही कह सकता हूँ, ये बहुत ही बढ़िया गेम है, आप लोगों को स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा।
हाँ।
अभी देखो ट्रिपल ए टाइटल आया सुसाइड स्क्वाड, seventy six hundred rupees की गेम है और इतना रिपीटेटिव गेम प्ले है, जिस वजह से मैंने आगे उस गेम को कंटिन्यू नहीं किया और मैंने थक हार के अपने रीसेल कर दिया उस गेम को, मतलब दो डेढ़ दो हजार रुपए का मुझे लॉस भी बियर करना पड़ा।
हम्म। हम गेमिंग जो गेमिंग डायरेक्टर से और गेमिंग कंपनी से भी ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप जितने पैसे ले रहे हो ना उसका वर्थ it दो। जो लोगों को गेमर्स जो है ना यंग जनरेशन के लोग ज्यादा होते हैं, तो उनका मेहनत का पैसा आप जो हड़प रहे हो और फिर उन्हें खराब चीज दे रहे हो, उनका इंटरेस्ट खत्म कर रहे हो।
बिल्कुल बिल्कुल। अब ये गेम, और दोस्तों मैं एक बात और है, देखो एक बात का मुझे बुरा जरूर लगा, आप लोग कहते हो राहुल जी ट्रेंडिंग गेम खेला करो, अब इससे ज्यादा ट्रेंडिंग गेम तो आज की डेट में कोई नहीं है, फिर भी आपकी जो वॉचिंग है, आपका जो रिस्पॉन्स है वो बिल्कुल नहीं आता। ये देखो हमें तो अब इतना फर्क पड़ना बंद हो गया, लेकिन बुरा ये लगता है कि आप लोगों के कहने पर भी वैसी गेम खेलें और तब भी आप रिस्पॉन्स ना दो तो थोड़ा मन दुखता है।
हम्म। मन दुखता है, सही बात है।
आप लोगों को प्लीज ऐसी गेम को सपोर्ट करो, और क्यों करो, क्योंकि देखो एक बहुत साफ सुथरी फ्रेंडली गेम है, अच्छी गेम है।
एक्चुअल में अभी, अभी इनके गुनहगार मैं भी हूँ, इसलिए मैं आपको ज्यादा नहीं बोल सकती, लेकिन आज की स्ट्रीम में कोशिश रहेगी।
बिल्कुल आप आइएगा, और मैं वेदांत जी को, सुमित जी को, और जितने भी
मेरी तरफ से भी धन्यवाद कि उन्होंने मेरे सारथी वाला रोल प्ले करके इनको एंगेज रखा।
बिल्कुल बिल्कुल, आप लोगों ने हमें बहुत गाइड किया मुझे खासतौर पर, और आप आइए मल्टीप्लेयर खेलेंगे आज साथ में, और आपके साथ साथ और भी जो हमारे सब्सक्राइबर खेल सकते हैं, शायद इसमें अप टू 32 प्लेयर्स एक साथ मल्टीप्लेयर गेम खेल सकते हैं।
हाँ खेल सकते हैं अप टू थर्टी टू।
तो आप ये देखो, मैं आपके वर्ल्ड में एंटर कर रहा हूं, आप मेरे वर्ल्ड में एंटर कर रहे हो।
मतलब अभी तो हमने अपनी दुनिया बसाई है, अब हम रिश्तेदारी भी बनाने वाले हैं, फिर रिश्तेदारों को एक दूसरे के उस बर्थडे पार्टी, एनिवर्सरी, इन सब चीजों में इनवाइट करेंगे, बड़ा और यूनिवर्स बड़ा क्रिएट होगा।
हाँ, और साथ में दोस्तों मैं बता दूं, यही गेम आने वाले टाइम में, ऐसी ही गेम आने वाले टाइम में और फ्यूचरिस्टिक बनने वाली है, क्योंकि आज की डेट में ना इसी तरह को लोग पसंद करते हैं ऐसी गेम्स को। और इसके लिए भी आपके जो पीसी है ना, बहुत सारे लोग कहेंगे राहुल जी कितनी इसके लिए रिक्वायरमेंट है, तो बहुत ज्यादा नहीं, अगर आपकी जी टी फाइव आपके पीसी में प्ले होती है ना तो ये गेम आसानी से प्ले हो जाएगी। साढ़े छह जीबी का सेटअप है, तो आपको स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करूंगा कि आप पीसी पर गेम पास के थ्रू आओ।
हम्म।
मैंने भी साढ़े छह सौ रुपये में कल एक्सबॉक्स अल्टीमेट वाला पास मैंने एक महीने के लिए लिया अपना, और उसी के थ्रू मैं लाइव स्ट्रीम कर रहा हूँ, तो मुझे तो बहुत मजा आया। और एक्सबॉक्स की एक और खास बात बताता हूँ, मेरा नोनी कंट्रोलर फुल चार्ज था और साढ़े छह घंटे बाद भी सिर्फ उसकी 10 या 20% बैटरी ड्रॉप हुई है।
हम्म। और एक बात और है, एक्सबॉक्स गेम पास में अच्छी ही गेम्स देता है, मैंने ये बात देखी है।
हाँ,
और प्ले स्टेशन कहीं ना कहीं कूड़ा दे रहा है आज के टाइम में, प्ले स्टेशन
आज की डेट में तो देखो सही बात है, प्ले स्टेशन ने ना कहीं ना कहीं अपनी जो गुडविल है वो खराब कर ली।
हम्म खराब कर लिया है। हम्म हम्म
मंथली मेंबरशिप में इतनी घटिया गेम और पैसे बढ़ा दिए, तो मतलब मैं मेरी नजर में तो देखो उसके एक्सक्लूसिव टाइटल हो या उसके डीएलसी हो, उसकी तो हम हमेशा तारीफ करते हैं और आगे भी करेंगे, लेकिन यार लेकिन जो आप पैसा ले रहे हो मंथली मेंबरशिप के नाम पे, वो तो कम से कम एटलीस्ट वर्थ it होना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म, लालच की सीमा नहीं है, ये बात समझ लेना चाहिए, है ना।
हाँ, तो बाकी दोस्तों अगर आप लोगों ने PALWORLD गेम खेली है तो कमेंट करके बताओ आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, लंबा जरूर हुआ है तो, और Beginner Guide अगर आप चाहते हो कि हम इसका बनाएं, क्योंकि वो लगभग आधे घंटे का वीडियो आसानी से बनेगा, तो अगर आप चाहते हो तो उसके लिए हम बहुत मेहनत करके आपके लिए बना देंगे।
हाँ।
आप लोग कमेंट करो, अगर आपने इस वीडियो पे 300 लाइक्स कंप्लीट करा दिए तो जरूर आपके लिए Beginner Guide भी आएगा। Thank you so much, bye bye, take care.
Bye bye, take care.
आज मिलते हैं लाइव स्ट्रीमिंग में, आप तैयार रहिएगा शाम को 7 बजे।
शाम को सात बजे।